कश्मीर से धारा 370 हटने से पाकिस्तान की नैसनल असेम्बली में हाय तौबा मची हुई है इमरान सरकार ने NSC यानी राश्टे सुरक्षा समीती की आनन फानन में बैठक बुलाई NSC की बैठक में पाकिस्तान ने भारत के इस कदम की निंदा की और अपनी बॉकलाहट मिटाने के लिए कश्मीर को लेकर भारत के इस फैसले को शेत्रिय और अंतरास्टे शांती के लिए खत्रा बता दिया ना कश्मीर पाकिस्तान का ना कश्मीरी पाकिस्तान की और ना ही कश्मीर से पाकिस्तान का कोई लेना देना फिर भी एनसी की मीटिंग में भारत के खिला पांच फैसलों की फैरिस्ट सामने आई है पहला, पाकिस्तान ने भारत के साथ कूटनीतिक संबंदों को कम करते हुए इसलामबाद में भारत के उचायुक्त को लोटने का निदेश दिया है दूसर, पाकिस्तान ने भारत के साथ सभी व्यपारिक संबंदों को खत्म करने का फैसला किया है तीसरे, पाकिस्तान अब दूई पक्षिय समझोतों की समीख्षा करेगा चौथा, जमुकश्मीर के मुद्धों को पाकिस्तान संयुक्त रास्टे और उसके सुरक्षा परिशद में उठाएगा और पांचवा फैसला है कि 14 अगस्त को पाकिस्तान कश्मीरियों के साथ मजबूते के साथ खड़े रहने के तौर पर याद करेगा जबकि 15 अगस्त को वहां काला दिवस मनाया जाएगा खिसी आया पाकिस्तान यही नहीं रुका उसने भारत के साथ 9 एर रूट में से 3 को बंद कर दिया है और तो और आधिराज से पहले पाकिस्तान ने जमू कश्मीर के सुंदर बनी सेक्टर में सीस्वायर का उलंगन करते हुए जम कर मौटार धागे लेकिन उसे भारत के और से मौतोर जवाब मिला अब जरह पाकिस्तान एसेम्बली में वहां के वरिष्ट मंतरी की भारत के खिलाब गीदर भपकी को भी सुनिये हाना कि आप सीरियस कम होंगे हसी ज़ादा आएगी अगर पाकिस्तान की सरजमीन पर हमला हुआ तो ना हिंदुस्तान में चिडिया जाकेगी ना खास उगेगी ना परिन्दे फट बडाएंगे और हिंदुस्तान को अपनी सफा हस्ती से मटा के रख देंगे क्यूँकि पाकिस्तान भी संदगी का ये आखरी मारत का हो उसे उम्मीद थी कि दुनिया के इसलामिक देश और उसके मित्र देश इस पर भारत की निंदा करेंगे जबकि ऐसा कुछ नहीं हो तो उसकी हालत अब खिस्यानी बिल्ली खंबा नोचे जैसी हो गई है पाकिस्तान के प्रधान मंत्री के पास खुद पाकिस्तानियों को खिलाने के लिए दो वक्त की रोटी नहीं है वो हिंदुस्तान के साथ किस प्रकार का व्यापार करेगा पाकिस्तान के पास है क्या जो ट्रेड करेगा व्यापार करेगा इससे उनको क्या फाइदा होगा जिस कश्मीर को लेकर बौकलाया पाकिस्तान लगातार अपनी अनरगल दलील पेश करता आया है उसे अब ये समझ लेना होगा कि उसके कबसे से पाकिस्तान दिक्रित कश्मीर भी निकलने वाला है क्योंकि भारत ने प्योके को भी अपने मिशन कश्मीर के अजंडे में शामिल कर लिया